Hey my lovely viewers, welcome to Tadka with style. और आज की इंटरेस्टिंग रेसिपी है सभी को बेहद पसंद आने वाले momos. जी हाँ, आज जो हम momos बनाने वाले हैं वो बनाएंगे एकदम डिफरेंट अंदाज में, बनाएंगे अलग तरीके से, उसे स्टीम अलग तरीके से करेंगे। तो कुल मिलाकर momos बनाने की ऐसी ट्रिक जिससे आप पाँच ही मिनट में ढेरों मोमोज बना सकते हैं और साथ ही उसे स्टीम भी कर सकते हैं। So let's start the interesting recipe. तो momos बनाने के लिए सबसे पहले हमें इसका लगाना है परफेक्ट डो। जी हाँ, डो परफेक्ट होना बहुत ज़रूरी है, तभी momos एकदम परफेक्ट बनेंगे। तो यहाँ मैंने लिया है तीन कटोरी मैदा और एक कटोरी आटा। तो फ्रेंड्स, आटा डालने से ये होगा कि एक तो इसमें मैदा की क्वांटिटी कम हो जाएगी और साथ ही जो हम हमारे momos को बेलेंगे वो बेहद आसानी से बेल जाएंगे। नहीं तो आपने देखा होगा मैदा को बेलने में बहुत दिक्कत आती है, तो इसलिए एक कटोरी आटा डाला है। अब इसमें हमें ज़्यादा कुछ नहीं डालना है, डालना है बहुत थोड़ा सा नमक, थोड़ा सा ऑयल और एक सीक्रेट इंग्रेडिएंट जिसे कहते हैं विनेगर। सो विनेगर हमारे momos को एकदम डिफरेंट टेस्ट देगा, थोड़ा सा खट्टापन इसमें आएगा जो बिल्कुल बाहर रेस्टोरेंट लाइक momos में आता है, तो इसलिए ये ज़रूर से डालिएगा। और चलिए अब इन सभी इंग्रेडिएंट्स को अच्छे से मिक्स कर लेंगे और फिर इसका एक डो लगाएंगे। तो डो बहुत ज़्यादा टाइट नहीं होना चाहिए और बहुत ज़्यादा सॉफ्ट भी नहीं होना चाहिए, तो पूड़ी की तरह हमें इसका डो लगाना है। तो चलिए आपको बताते हैं, थोड़ा थोड़ा पानी डालते हैं और मिक्स करते जाते हैं। और ये हमारा डो तैयार है। इसे ढककर हम रख देंगे दस मिनट के लिए और देखिए कितना सॉफ्ट ये लग रहा है। तो ढककर इसको रख दीजिए अलग। और अब यहाँ पर हम एक सीक्रेट ट्रिक यूज़ करेंगे। जी हाँ, यहाँ हम कैबेज का मसाला तो बनाएंगे ही, फिलिंग तो बनाएंगे ही, पर साथ ही इसकी जो लीव्स हैं इसको हम momo को स्टीम करने में यूज़ करेंगे। वो किस लिए? क्योंकि जब भी हम किसी चीज़ में momos को स्टीम करते हैं वो चिपक जाते हैं, तो कैबेज से वो चिपकेंगे नहीं। और दूसरा, हमारे momos को जब हम स्टीम करेंगे तो इतनी औसम उसमें खुशबू आएगी कि सभी पूछेंगे कि भाई आज किचन में क्या बन रहा है। तो है ना एकदम अलग ट्रिक, तो ज़रूर से ट्राई कीजिएगा। तो इस चॉपर में हम बिल्कुल बारीक कैबेज को काट लेते हैं। तो गाइस, अब फिलिंग आप अपने पसंद की बना सकते हैं। मैं यहाँ पर सिर्फ कैबेज की फिलिंग बना रही हूँ, आप चाहें इसमें कैरेट्स डाल सकते हैं, कैप्सिकम डाल सकते हैं, पर मैंने यहाँ पर ली है ओनली कैबेज और ग्रेट किया है इसमें जिंजर। तो आप ऑयल डालेंगे, ऑयल भी आपको बहुत ज़्यादा नहीं लेना है, थोड़ा सा ऑयल लेना है और उसमें पहले जिंजर वाले पार्ट वाली कैबेज को हम हल्का सा सौते करेंगे और फिर सारी कैबेज इसमें डाल देंगे। अब गाइस, momo फिलिंग की एक ट्रिक होती है कि इसमें से हमें सिर्फ मॉइस्चर निकालना है। जी हाँ, इसे ज़्यादा कुक नहीं करना है, सिर्फ इसका मॉइस्चर निकालना है ताकि ये जो हमारी फिलिंग हो वो थोड़ी सी क्रंची लगे। साथ ही इसमें डाला है मैंने हल्का सा नमक, थोड़ी सी काली मिर्च and a little soya sauce, that's it. तो अगर आपको एकदम ऑथेंटिक फिलिंग चाहिए तो इसी तरह आप बनाइएगा। और मैं आपको बताती हूँ कितना हमने इसे पकाया है कि कितना क्रंची क्रंची ये हमारी फिलिंग लग रही है। तो इसी तरह आपको भी करना है। अब इसको रख देते हैं अलग और जो कैबेज के लीव्स हमने धोकर अच्छे से अलग रख दी थी उसे हम इस तरह राउंड राउंड काट के momos को इस पर प्लेस करने के लिए अलग रख देते हैं। अब बनाते हैं momos. तो देखिए इस तरह हमने प्लेटफॉर्म क्लीन कर लिया है। अब इस पर हल्का सा मैदे को डस्ट किया है और एक बड़ी सी रोटी बेल लेनी है।
जी हाँ, आप सभी जानते हैं कि एक एक momos बनाने में कितना टाइम लगता है, तो ये ट्रिक आपको फटाफट momos बनाने में हेल्प करेगी। तो इस तरह बिल्कुल पतला पतला साइड से इसको फैलाते जाइए और इस तरह ये ट्रांसपेरेंट हो जाना चाहिए। अब बहुत ही सिंपल ट्रिक है, एक शार्प एज वाला ग्लास लेंगे और इस तरह हमारी राउंड राउंड momo की फिलिंग भरने के लिए पूड़ियाँ बना लेंगे। तो ये जो तरीका है वो फटाफट आपको momos बनाने में इतनी हेल्प करेगा कि आपको जैसे ही कोई कहेगा कि momos बनाने हैं, आप कहेंगे बस दो मिनट। तो देखिए अब इसके एक्स्ट्रा पार्ट को हम हटा लेते हैं। तो इसी तरह हम पूड़ियाँ भी बनाते हैं, तो यही ट्रिक इसमें भी काम आएगी और फटाफट momos बन जाएंगे। अब हमें इन सभी momo की जो हमने पूड़ियाँ बनाई हैं इसमें हमें थोड़ा-थोड़ा मसाला डाल देना है। तो देखिए इस तरह सभी में एक साथ मसाला भर जाएगा और फिर फटाफट हम इन्हें फोल्ड कर देंगे। तो है ना एकदम कमाल की ट्रिक, तो ज़रूर से ट्राई कीजिएगा और आपके बच्चों को बेहद पसंद momos आपको बनाने में कभी कोई दिक्कत नहीं आएगी। तो सारी ट्रिक्स आप फॉलो करिएगा, वीडियो को लाइक करिएगा, पसंद आए तो Subscribe भी करिएगा ताकि ऐसे ही यूनिक रेसिपीज़ आपको मिलती रहे। अब देखिए फटाफट से सारे momos हम एक साथ फोल्ड करते जाएंगे। तो बहुत ही ईजी ट्रिक है, इस तरह प्लेट्स बनाते हुए आप momos को ये देखिए इस तरह पैक कर लीजिए, थोड़ा सा घुमाइए और फिर इसके एजेस को सील कर दीजिए। तो आपको एक क्लोज़र लुक देते हैं ताकि जिन्हें नहीं आता है, जो बिगनर्स हैं वो भी इसे अच्छे से बना सकें। तो देखिए इस तरह घुमाते जाइए प्लीट्स की तरह और ये भी हो गया पैक। देखिए एक बड़ा momo मैंने बनाया है ताकि आपको दिखे। तो एक ही साइड से आपको प्लीट्स बनाते जानी है इस तरह और एक दूसरे में इसको सील करता जाना है और आप इसको राउंड राउंड घुमाना है और मोड़ कर इसे भी सील कर देना है। सो फ्रेंड्स, अब हम इन momos को स्टीम करेंगे इडली कुकर में। जी हाँ, इडली कुकर में बहुत ही अच्छे से स्टीम होते हैं। और ये जो हमने कैबेज के पीसेस काटे थे इन पर हमने ऑयल लगाकर इस तरह इडली कुकर में प्लेस कर दिया है और हमारी प्लेट्स में अब फटाफट से हमारे momos भी डाल देंगे। तो ये बहुत ही इजी है, इडली कुकर में एकदम परफेक्ट स्टीमिंग इनकी होती है। आप राइस कुकर में बना सकते हैं, आप कढ़ाई में बना सकते हैं, पर इस तरह बहुत सारे momos एक साथ बन जाते हैं। आप इसमें दो दो भी प्लेस कर सकते हैं। तो क्योंकि हमने इसमें कैबेज नीचे प्लेस करी है तो एक तो ये बिल्कुल भी इडली कुकर में की प्लेट्स में चिपकेंगे नहीं और दूसरा इनमें जो कैबेज की स्मेल है वो हमारे momos को एकदम यूनिक बनाएगी। तो चलिए पानी गर्म हो चुका है कुकर में, अब हम इसमें इडली कुकर में इन प्लेट्स को प्लेस कर देते हैं। तो बहुत ही केयरफुली करना है क्योंकि गरम-गरम काम करते हुए हमेशा केयरफुल रहना चाहिए, नहीं तो खाने बनाने का सारा मज़ा किरकिरा हो जाता है। तो देखिए सेफली हमने इनको प्लेस कर दिया है। अब सात से आठ मिनट में ये परफेक्टली हो जाएंगे स्टीम एंड वाव। तो फ्रेंड्स जैसे ही ये इडली कुकर हमने खोला, इतनी औसम इसमें खुशबू आ रही थी कि पड़ोस में भी लोग पूछने लगे कि भाई क्या बन रहा है किचन में, तो उनको भी टेस्ट कराएंगे। फ़िलहाल आप देखिए हमारे सुंदर सुंदर momos बनकर तैयार हैं और रेसिपी बहुत ही इजी है, परफेक्ट है। तो जब भी momos बनाए बिना स्किप करे ये वीडियो देखिएगा। और ये हमारे momos कितने सॉफ्ट बाहर से और इतने क्रंची अंदर से तैयार हैं। सो होप ये रेसिपी आपको ज़रूर पसंद आई होगी और फिर मिलेंगे यहीं tadka with style पर। टिल then खुश रहिए, अपना ध्यान रखिए एंड याद रखिएगा, Life is beautiful. Bye bye.